हाय फ्रेंड्स, मैं Meena, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे murmura tikki. खाने में बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है। इसे आप कभी भी नाश्ते में बनाकर खा सकते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बनाना शुरू करते हैं murmura tikki. 2 कप मुरमुरा है। मुरमुरा को हम बोल में डालेंगे और इसमें हम आधा कप दही डालेंगे। ताज़ी दही है, बहुत ज़्यादा खट्टी दही नहीं लेना है इसमें। इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मुरमुरा थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए। देखिए, मुरमुरा को हमने 5 मिनट तक ऐसे ही छोड़ दिया था और मुरमुरा पूरी तरह से सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें हम 2 आलू ग्रेट करेंगे। आलू को हमने बॉईल कर लिया है। अब इसमें हम 1 बड़ा प्याज कटा हुआ डालेंगे, आधा शिमला मिर्च कटी हुई, 1 बड़ा चम्मच Red chilli flakes, आधा कप हरा धनिया पत्ता बारीक कटा हुआ, 3 हरी मिर्च कटी हुई, 1 बड़ा चम्मच जीरा, 1 छोटी चम्मच चाट मसाला, 1 बड़ा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, 1 बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 1/4 चम्मच हींग, 2 बड़ा चम्मच तिल, 1 बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 1 कप बेसन डालेंगे, आधा कप चावल का आटा, नमक स्वाद के अनुसार। सारे सामग्री को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। सारे सामग्री को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिश्रण हमारा बनकर तैयार है। अब हम हाथ पर थोड़ा सा तेल लगाएंगे, थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और टिक्की बनाएंगे। इसी तरह से हम सारे टिक्की को बनाकर तैयार करेंगे और तेल में फ्राई करेंगे। टिक्की को फ्राई करने के लिए हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। गैस की आंच को मीडियम रखेंगे और टिक्की को अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। टिक्की को हम इस तरह से बीच बीच में चलाते रहेंगे, पलट लेंगे। टिक्की को बीच बीच में चलाते हुए हमने अच्छा सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी तरह से हम सारे टिक्की को फ्राई करेंगे। लीजिए दोस्तों, गर्मा गर्म मुरमुरा टिक्की बनकर तैयार है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी रेसिपी बनी है। इसी तरह से आप भी बनाइए और अपने मनपसंद चटनी या चाय के साथ खाइए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं ऐसे ही एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।